हेलो एबरिवन स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे यूटुब चैनल बेस्ट नोट्स टिटोरियल में और मैं मनवर सिंगलाय हूँ 20 महत्वपूर्ण MCQ जो काफे एक्जाम्स में पोछे जाते हैं और आज हम पढ़ने जा रहे हैं उत्राखन मिट्टी, क्रिसी और सुपालन एवं सेंचाई तो चलिए शुरू करते हैं और शुरू करने से पहले यदि अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जल्दे सब्सक्राइब कीजे और बेल आइकन को प्रेस कीजे ताके हमारे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तब पहुँचे तो चलिए शुरू करते हैं और जो आपका पहला क्वेस्टन आ रखा है वो है उत्राखंड में भककार सब्द का परियोग किसके लिए होता है तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो होगा उप्सिन नमर डी खाजानों के भंडारां हे तो तो इसके बार में कुछ इंपोर्टेंट है नहीं इसलिए हम चलते हैं अगले क्वेस्टन पे तो अगले क्वेस्टन जो आ रखाय हो है राज्य के सुध सिंचन समता में सरवातिक योगदान निम्न में से किन का है तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो होगा अप्सिन नमर बी नलकूपों का राज्य में सिवालिक से दक्षन तथा दून चेतरों में सेंचाई हे तो नलकूपों का प्रियोग बहुत तेजी से बढ़ रहा है जिन चेतरों में नहरों का अभाव है वहाँ इसके विकास पर विसेज जोर दिया जा रहा है प्रदेश में नीजी तथा सरकारी तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नम्मर सी सरवादिक उत्पादन उधम सिंग नगर में होता है गन्निका तो हम चलते हैं अगले क्वेस्टन पर अगला क्वेस्टन है उत्राखंड राज्यमय प्रेथम डेयरी संग कहां स्ताफित किया गया था तो इस क्वेस्टन परवतिय छेत्रों के अधिकांस्तह मृद्य का फीयसमान कितना है तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नम्मर वी 5.5 यह वन 6.5 के मध्यम है तो इसके बारे में कुछ इंपोर्टेंट तो हैं नहीं इसलिए हम चलते हैं अगले क्वेस्टन तो अगले question है निम्न में से कौन सी फसल राज के तिराई छेतर में अप्रेल माहे में फूल आने की अवस्ता में दिखती है तो आपका जो सयांसर होगा वो होगा अप्सिन नमर सी सूर्य मुखी सूर्य मुखी का सरवादिक उत्वादन वाला छेतर है नैनिताल अलमोरा देहरदून हरिद्वार हैं तो हम चलते हैं अगले question पर तो दोस्तों अगले question है वो है राज्य में दूध एवं दूध उत्वादों का को किस brand name से बीचा जाते हैं तो इसका उत्तर जानते होंगे तो कमेंट्स बॉक्स में जरू दे और मैं भी बता दो तो आपको जो सही आंसर होगा वो होगा option नमर डी आंचल उत्रवदेश के परागी की तरह राज्य में आंचल ब्रांड आंचल व्रेंड नाम से दूध एवं दूध दूध पदारतों के आप उर्ति की जाती है यहीं बेचा जाता है तो आपको अगला क्वेस्चन है तो दोस्तों अगला क्वेस्चन है राज में उगाई जाने वाली फसलों में सबसे महतपूर्ण समुह किन का है तो आपका जो सही आंसर होगा वो होगा option नमर बी गेहू धान मंडवा वा आलू तो हम चलते है अगले क्वेस्चन पर दोस्तों अगले क्वेस्चन है उत्रा खंड में क्रिशी भूमी नापने का पैमाना क्या है तो इसका अंसर तो आप लोग भी जानते होंगे तो कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट जरूर दें तो आपका जो सही आंसर होगा वो होगा option नमर ए नाली तो मुठी राज में क्रिशी भूमी नापने के लिए नाली वा मुठी पैमाना प्रयूक्त होता है एक नाली ब्राबर होता है 200 वर्ग मीटर तथा 50 नाली ब्राबर 1 हेक्टेयर तो हम चलते हैं अगले क्वेस्चन है उत्रा खंड में क्रिशी योग भूमी लागवक कितनी ह तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नमबर बी तेरा पड़ते साथ तो हम चलते हैं अगले क्वेस्चन पर तो दोस्तों अगला जो क्वेस्चन है वो है उत्राखन में एक नाली जमीन कितने वर्ग मीटर के बराबर होती है तो आपका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नमबर ऑप्शन नमबर सी दोस्तों वर्ग मीटर तो इसके बारे में भी कुछ इंपोर्टन तो है नहीं और हम चलते हैं अगले क्वेस्चन पर और अगले क्वेस्चन आ रखा है उपरी गंगा का उद्गम इस्तान कहां है तो इसम जो आपका से आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नमबर बी हरी द्वार यहार राजे के सबसे पुरानी नहर है जिसका निर्मार 1842 से 1854 के बीच किया गया था इसका उद्गाठन लॉर्ड डलोजी ने किया था इस नहर को हरी द्वार के समी गंगा के दाहिने छोर से न सबमकर के चलते हैं अगले पर यहां कहा सबस्क्राई जरूब्ड गरमसी संपस्क्राइवर्owa 15 सब्वार्शा गयंदेव द्वार झाण के जाता है तो आपका कहा गया कोकर होगा और है कॉधयो आपको कि अनुए और हम चलते हैं अगले question पर दोस्तों अगले question है राज्य में चाई की खेती को सर्व पर्थम किस व्यक्ति ने कराया तो आपका जो सहांसर होगा वो होगा option number C विशप हेवर और अगला question है और अगला question आ रखा है निमनी लिखित मैं से राज्य में सरवादिक छेत्र फल पर खेती की जाने वाली दो फसले हैं तो इसमें जो आपका सहांसर होगा वो होगा option number B गेहों वचावल तो हम चलते हैं और अगला question है चावल का सरवादिक उत्पादन किस जिल्ले में होता है तो आपका जो सहांसर होगा वो होगा option number A उधन सिंग नगर में चावल राज्य का दूतिय प्रमुक फसल है इसके लिए चिकनी उपजाओ या मटियार दो मन मिट्टी गर्म जलवाईं पुचेतर से 125 सेंटीमीटर वर्चा रोपते समय 20 डिग्री सेल्सियस तथा पकते समय 27 डिग्री सेल्सियस तापमान सरवतम होना चाहिए उत्राखन की कुल क्रिशी भूमी के लगवग 21.6% बाग पर चावल हो गया जाता है और चावल का जो सरवादी कुद्पादन होता है वह होता है उधम सिंग नगर में और हम चलते हैं अगले क्वेस्टन पर राम गंगा बांध को किस नाम से जाना जाता है तो आप आपका जो क्वेस्टन है वह है राज जो मैं जीरेनियम की खेति की जाते है और जीरेनियम का मुख्य उत्पाद क्या है तो जो आपका से आंसर होगा वह होगा ऑप्सिन नमर डी सुगंदित तेल जीरेनियम अफ्रीकी मूल का एक साके सुगंद यूक्त पोध है इसका जो मुख्य उत्पाद है वो है सुगंधिन तेल जो जिरेनियम की पत्तियों से निकाले जाते हैं जिरेनियम के एक पोधा है तो हम चलते हैं अगले क्वेस्टन है निम्न मेंसे स्वतंत्रता के बाद राज में पहला भूमी बंदोबस्त हुआ तो वह हुआ था निम्न मेंसे किस फसल की खेती राज्य के पहाड़ी चेत्रों में की जाती है तो आप जानती होंगे फिर भी मैं बता दूँ यदि आप जानते हैं तो कमेंट सेक्शन में अपना कमेंट जरूर दें तो मैं बता दूँ वह है ऑप्शन नमर्स सी जहंगोरा उतरा खर नमर्स नाम से पहिचाने जाने वाले अनाज का वानासपतिक नाम है इकनिकलोवा फ्रूमेंटेंसी है आप लोगों को स्क्रीन पर भी दिखाई दे रहा होगा और अंग्रेजे में इसे इंडियन बर्न यार्ड मिलेट या विलियम डॉलर ग्रास के ना जाता है यह सिर्फ भारत में ही नहीं अपितु चीन नेपाल जापान पाकिस्तान और अफ्रीका के साथ कुछ यूरोपी या देशों में भी पैदा किया जाता है यह आप पहार से देख रहे होंगे वैसे ज्यादा तो लोग तो उत्रा खंद सही देख रहे होंगे तो यह पसंदारी तो लाइक करें जाणनों पर नहीं हूँ तो चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को प्रेश करें मैंने पहले भी बता दिया कि बेल आइकन को प्रेश करदें जिसे ताके हमारे focus पहले आप तक पहुंचें तो दोस्तों बने रहे वीडियो के साथ और हम मिलते हैं अगले वीडियो में अगले क्लास में तब तक के लिए टाटव बाई बाई टेक केर